Hello everyone, welcome back to my channel English with trick. देखिए 40 नंबर तक हम लोग इडियम phrases कर चुके थे बी लेटर के। आज हम स्टार्ट करेंगे नंबर 41 से। तो नंबर 41 है हमारा ब्रोकन रीड। ब्रोकन रीड का मीन्स होता है सपोर्ट that fail, मतलब सहारा जो होता है वो विफल होना। अब देखिए ये वर्ड से ही समझ में आ रहा होगा। देखिए ब्रोकन यानी कि टूट गया है ना, और रीढ़ मान लीजिए तो आपकी रीढ़ की हड्डी है, ठीक है, जो आपकी रीढ़ की हड्डी है यानी रीढ़ की हड्डी टूट गई, सहारा टूट गया है ना, वो क्या हो गया आपका सपोर्ट that fail. अब देखिए रीढ़ की जो हड्डी होती है वो हमारे पूरे जो बैकबोन होती है, पूरे शरीर का क्या होती है, सपोर्ट होती है, है ना। और अगर वो टूट जाए तो सारा जो सपोर्ट है वो क्या हो जाता है, फेल हो जाता है, बेकार हो जाता है। तो वही क्या हो गया, ब्रोकन रीढ़ यानी कि सपोर्ट that failed. ऐसा नहीं कि वाकई में रीढ़ की हड्डी टूटे तभी आप समझें कि हाँ यही idioms का मतलब है, नहीं, मतलब कोई भी सहारा, कैसा भी सहारा जो है, आपको किसी का सहारा हो और वो सहारा ख़त्म हो जाए, विफल हो जाए, फेल्ड हो जाए, तो वही क्या होता है, वो होता है हमारा ब्रोकन रीड। अब देखिए मैंने पिक्चर लगा रखी है, सपोर्ट, सपोर्ट है क्या, नहीं है भाई सपोर्ट, है ना, तो मतलब कोई सहारा नहीं है, कोई सपोर्ट नहीं है। अब इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। When he needed help his friend proved a broken reed, मतलब जब उसे मदद की ज़रूरत पड़ी तो उसका दोस्त क्या हो गया, असफल साबित हुआ। मानिए कोई भाई बहुत अच्छे दो फ्रेंड्स हैं, उसको दूसरे फ्रेंड की, एक फ्रेंड को दूसरे फ्रेंड की ज़रूरत पड़ी, उसके सहारे की ज़रूरत पड़ी, और उस समय वो क्या कर गया, वो सहारा देने में असफल रहा, मुंह कर गया, वही क्या हो गया आपका ब्रोकन रीड। I hope समझ में आ गया हो। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा 42 नंबर का, क्या है हमारा 42 नंबर का, by the skin of the teeth, मतलब नैरोली, नैरोली मतलब बोलते हैं बहुत ही बारीक, बहुत ही करीब से, यानी बाल बाल बचना। जब हम किसी चीज़ से बिल्कुल बाल बाल बच जाते हैं, जैसे मानिए आप रोड पे जा रहे हो, ठीक है, अब दो लोगों का एक्सीडेंट हो गया हो और आपका एक्सीडेंट होते होते बिल्कुल बाल बाल बचा हो, तो फिर क्या होता है, आप कहते हैं ना भैया बाल बाल बच गए। अब ये क्या है इसका मतलब, by the skin of the teeth. देखिए जो स्किन है टीथ की, ये वाली, ये कैसी होती है, बहुत ही पतली होती है और बहुत ही करीब होती है टीथ के। देखिए कितनी करीब है, है ना। तो इसी का idioms इसलिए दे रखा है क्यों, क्योंकि ये बहुत करीब है, बिल्कुल बाल बाल है, है ना। तो वही क्या हो गया हमारा, बिल्कुल बाल बाल बचना। एग्जाम्पल देख लेते हैं। He escaped death in the accident by the skin of the teeth, मतलब हादसे में वह बाल बाल बच गया, बहुत ही बाल बाल बच गया वही हादसे में। तो क्या हो जाएगा आपका, by the skin of the teeth. I hope समझ में आ गया हो। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा 43 नंबर का bone of contention. Bone of contention का मीन्स होता है कॉज ऑफ क्वारल, यानी कि झगड़े का कारण। देखिए बोन हो गई आपकी हड्डी, अब देखिए ये हड्डी यहाँ पे पड़ी हुई है, देखिए ये पड़ी हुई है। अब ये दोनों क्या कर रहे हैं, दोनों डॉग्स क्या कर रहे हैं, आपस में लड़ रहे हैं। क्यों लड़ रहे हैं भाई, इस हड्डी के पीछे लड़ रहे हैं। मतलब ये हड्डी क्या है भाई, झगड़े का कारण, ठीक है। इन दोनों की लड़ाई का कारण, इन दोनों के झगड़े का कारण क्या है, ये हड्डी।
आई होप समझ में आ गया हो। एग्जाम्पल देख लेते हैं अब। Since India got independence, the Kashmir problem has been a bone of contention between India and Pakistan. मुझे नहीं लगता इस चीज़ को समझाने की ज़्यादा ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि सब लोग ये बात जानते हैं क्या कि भारत को आज़ादी मिलने के बाद से ही कश्मीर समस्या क्या है, भारत और पाकिस्तान के बीच झगड़े का कारण बनी हुई है। आई होप क्लियर हो गई होंगी सारी चीज़ें। नेक्स्ट देख लेते हैं 44 नंबर का क्या है। 44 नंबर का bit piece of one's mind, मतलब टू स्कॉल्ड या डांटना। देखिए ये देखिए ये जो मैम है ये छोटी बच्ची को डांट रही हैं, ठीक है, ये मैम भी हो सकती हैं इनकी, ये इनकी मदर भी हो सकती हैं और भी कोई हो सकता है। तो पीस ऑफ वंस माइंड का मतलब है, देखिए वंस माइंड, अपने माइंड का एक पीस निकाल के देना, एक हिस्सा निकाल के देना। मानिए आपके दिमाग में क्या भरा हुआ है, बहुत ज़्यादा गुस्सा भरा हुआ है। अब कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम अपना गुस्सा किसी और पर उतार देते हैं, फिर उसका भी मूड ख़राब हो जाता है, है ना। तो मतलब अपने माइंड का जो एक गुस्से वाला हिस्सा है वो किसी और को देना, किसी और को डांटना, फटकारना या धमकाना, वही क्या हो गया हमारा bit piece of one's mind. Example देख लेते हैं अब। My father wrote to my brother giving a piece of his mind about his insulting conduct. देखिए मेरे पिता ने मेरे भाई को पत्र लिखकर उसके अपमानजनक आचरण के बारे में डांटा, ठीक है। एग्जाम्पल तो सब समझ में आ ही गया होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा 45 नंबर का। क्या है 45 नंबर का? 45 नंबर का है बॉर्न विथ सिल्वर स्पून। अब ये देखिए इंपॉर्टेंट भी है, अक्सर एग्जाम में आ जाता है। क्या है इसका मतलब? चांदी की चम्मच के साथ भाई जन्म लेना। अब क्या बच्चा वाकई में चांदी की चम्मच के साथ जन्म लेता है? नहीं लेता। तो इसका मीन्स क्या है कि भाई जब बच्चा जन्म लेता है तो वो ऐसे परिवार में, ऐसे अमीर परिवार में पैदा होता है, तो वो ऑलरेडी पैदाइशी क्या होता है, अमीर होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ? देखिए to be born in a rich family, किसी रिच फैमिली में जन्मा हुआ बच्चा। जैसे आप लोग जानती हैं हमारी जो रिच फैमिलीज़ हैं उनके जो बच्चे पैदा हुए हैं, उनके घर में जो बच्चे पैदा हुए हैं, तो कहते हैं ना भाई क्या किस्मत है इनकी। तो मतलब अमीर परिवार में पैदा हुआ जो बच्चा है वही क्या होता है हमारा बॉर्न विद सिल्वर स्पून। अब ये देखिए इमेज देखिए, आपको समझ में आ ही रहा होगा, ये हाथ में सिल्वर स्पून लगी रही है और ये भाई पैसे, डॉलर, सोना, चांदी सब लग रहा है, ठीक है। अब इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। My friend does not have to worry about spending any amount of money as she is born with a silver spoon in her mouth. क्या कह रहे हैं भाई कि जो मेरी फ्रेंड है या मेरे फ्रेंड है, मेरे दोस्त हैं, वो पैसे खर्च करने की उन्हें बिल्कुल भी टेंशन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो एक अमीर घर में पैदा हुए हैं। आई होप सारी चीज़ें समझ में आ गई हों, क्लियर हो गई हो। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you very much.